नमस्कार आप देख रहे हैं सीनियूस भारत और मैं हूँ आपके साथ प्रिया श्रवास्ता जो गरजता है वो बरसता नहीं क्या आपने ये कहावत सुनी है अगर हाँ तो अखिलेश श्यादव ने इस कहावत तो गलत साबित कर दिया है और बता दिया है कि अगर वो गरज र बड़ा और कड़ा संदेश दिया है अगर चुनावों में उन्हें पास सीटे नहीं मिली तो सपा के ड़े ही 25 से 30 सीटों पर महराष्ट में चुनाव लड़े की सपा फिलाल पाच सीटों पर अड़ी हुई है जबकि M.V.A. सिर्फ दो सीटे देने को ही तयार है ये अंविये के लिए बड़ा संकट बन सकती है अब वह आसे माजमी की तिर्ची निगाहें भी सोर इशारा कर रही है कि राजनीती में ना किसी का दोस्त होता है और ना कोई दुश्मन होता है जब बात अपनी सत्ता की हो तो सब अपनी स्वार्थ के लिए तयार रहते हैं वही अकिलेश यादव का कहना है कि गटबंदन में रहकर चुनाव लगने की वो कोशिश करेंगे लेकिन अगर उन्हें दरकिनार की आगया तो वो अपने रास्ते पर चलेंगे ये सुनकर ऐसा लगता है कि मानों वो कह रहे हो कि बंदू की नौक पर समझवाता तो करना एमवे में कॉंग्रिस सेना, उधव गुट और राष्टरवादी कॉंग्रिस पार्टी यानि की अन्सीपी के बीच सीटों का बटवारा अभी अधर में लटका है अबु आसिमाजमी ने कॉंग्रिस पर आतीत में धोका देने का रोप लगात वे का कि वो हमेश्वा बातों में फसाने में माही है ये राचनीति का वो खेल है जुसमें का हुआ चला हंस की चाल के तर्श पर कॉंग्रिस का पढ़ा भारी पढ़ सकता है यानि की पाला में काफी जादा नुकसान उन्हें उठाना पढ़ सकता है मही माराश्ट में अगर अखिलेश यादव नाराज हो लड़ते हैं तो एम बीए गटबंधन से आलग होका चुनाव लड़ते हैं तो गटबंधन को बड़ा नुकसान जरूर होगा जिन लगवक 30 सीटों पर अखिलेश यादव के प्रत्याश्टी चुनाव लड़ेंगे उसमें से वो भली ही जीत ना पाए लेकिन वोट कटवा जरूर बन जाएंगे महायूती का अपना वोट बैंक है जो नहीं बटेगा समाजवादी पार्टी शुरत परवार की पार्टी एंस्टीपी और कॉंग्रिस के वोटर्स को ही काटेगी ऐसे में फाइदा महायूती को ही होगा अखिली श्यादव ने सपस्ट कर दिया है कि व जहतर चला पाएगा और कॉन ब्रादुनीती का असली खिलारी बनेगा खिलारी स्काश रिपोर्ट में इतना ही देश दुनिया की बाकिया और खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए आप देखते रहे हैं यसी नियूस भारत